तीसरी एडीशन वेले, सितंबर उन्नी सो पंताली, आपने आप सम्मन्दी बंदगी नामे दियां पहलियां एडीशना ने मैनू अनेका बे घर्ज अते सचे पुर्शांदी नितरतादा सुभाग बक्षिया जे सुते जिन्नावी मान कीतादाए ओ थोड़ है इन आविचों बहुते मित्र मैनू मिले नहीं, सिर्फ प्यार परियां चिठियां रहीं मेरी जान पछाण इस करके ओ थे बंदगी नामें दे आम पाठक मेरी शकल, मेरे लिबास, आदक सम्मन्दी बहुत गलत अंदाजे लौँ दे रहें देने कईयां दे ख्याल वेच मैं कोई पगवे कपड़यां वाला, लंबी ते सफेद दाड़ी वाला, बिरदत त्यत्यागी पुरश इस वास्ते बंदगी नामें दे इस एडीशन वेले, मैं आपनी तस्वीर छपवा रहे हैं, तांके पाठक मेरे समंदी सई अंदाजा ला सकना ये फोटो मेरे जीवन समंदी कई गल्ला तां दस सकेगी पर कई गल्ला बिल्कुल नहीं दस सकेगी, ये सलई मैं आपने पाठकां दी वाकफियत लही, आपने आप समंदी कुछ जरूरी गल्ला भी परकाशत करन लगा हैं मैं कोई सादू संत महात्मा जां तार्मिक शकलो सूरत वाला बुड्डा ते त्यागी बंदा नहीं हाँ, सिरी गुरू नानक देव जी दा, सिरी गुरू गुविन सिंग साहिब जी माराज दा एक साधारन ग्रिस्थी अम्रतारी से खाँ आपनी किर्द कमाई नाल आपने प्रवार दा निर्भा करदा ते दुन्यावी फर्ज ने बाउंदियां जिन्ना समा मिल सके उन्ने समय विच सिरी गुरू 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 गुविन सिंग साहिब जी माराज दा एक बहुत वड़ा स्यानप परिया फैसला सम्झना जिस करके सिख काउम सदा एक मुठ ते एक जान रवेगी। सब चंगियां चीजां तो लाव उठाउन दी कोशिच विच रहिना। रेडियो सुनना, चंगियां फिल्मां वेखना, ते रोज शिरी गुरू गुरंथ साहीब जी दा पाठ आते रात नू उठके सिम्रन अब्यास करना। बच्यानों कालजावेच पड़ोना नाले कारवेच सात संग लगा के प्रवार समेत की रुतन वेच जुड़दा हा गुर्बानी दी सबतों वड़ी इज़त पूजा इस दे उपदेशानों समझन ते कमान वेच समझना शरी गुरुगरंथ साहिब जी मॉराज़ँ के अखान मीट के मथा भी टेकना ते अखान खोड़के इस दे महावाका नो वीचारन दी कोश़िश भी करना मेरे पिताजी दाड़ी नो रंग देने मेरे खोड़ों भी इस तना करन दी आस रख देने इस कारके मैं भी दाड़ी बनना ते वस्मा लाउना ते जदों ताक पिता जी दी खुशी एस विच है ओदों ताक इस तरहीं करन दा संकल पराखना मेरे पिता जी दी बारली शकल पामे तार्मिक नहीं पर उनना दा अंदरला जीवन पुवित्तरता सिद्क दे इलाही रंगन वेचे रंगया होया सचे सिखावर गाजीवन मेरे उते उनना दा सादा निर्चल ते महान परसनेल्टी दा इना प्रबाव है के दाड़ी समंदी जा होर मर्यादा समंदी उनना नाल विचार करन दा मेरा ही या नहीं पैंदा जिते गुरुनानक देवजी दा सिखोन दा मैनो माने ओ थे आप वरगे गुर्मुख पिता दा पुतर ओनते भी मैनो काफी माने एक होर गल जेडी मेरी तस्वीर पाठका नो नहीं दस सक दी ओ है मेरे मन दिया बस था बंदगी नामे वेच मेरे जीवन दा सिर्फ चंगा पासा ही नजर ओना है इस तोई समझना के मेरे जीवन दा माड़ा जां कटिया पासा है ही नहीं बहुत बड़ी पूल लोगी शिरी गुरु गरंद साहिब जी विखे जो गुर्शी खांदे लच्छन दसे ने उन ना अनुसार मैं बावजूद सिर्थ ओड़ कोशिश करन दे अजेवी बड़ा अपूरन से खा मेरियां कमजोरियां कई वार मेरियां अखां समने आके मैनों बड़ा शर्मिदा कर दिया ने ते एक तार्मिक पुस्तक दे करता होन दी सारी खुशी खोंके ले जा दियाने पर सिम्रण अब्यासविच आपनी मवजूदा आत्मिक अबस्थान वेख के मेरी निरास्ता दूर हो जा दी अब्यासविच वेखना के करतार दी अंसोन करके मैं जो तहा चानन ते जिमें चानन दे सामने हनेरे दी कोई हस्ती नहीं ना होंदी उसे तरह मेरे सामने मेरियां कमजोरियां मेरियां उनतायां दी कोई हस्ती नहीं जिमें चानन नो हनेरा दूर करन दे ले किसे खेचल करन दी लोडनी पेंदी उस देते सिर्फ परकाश उनना लिया निरा पे गुम हो जांदे इस तरह कमजोरियां उते फते पाउन दी कोई कोशिश करन दी लोड नहीं रिंदी एते ओधों तक ने जदों तक मैं अपने सिम्रन अबे आश वेखी अपनी असलियत नूँ उस सिम्रन वाले अनन्द तों बाद पुल जानदा है इसलिए मैंनू अपनिया कमजोरियां तों शिर्मिंदा उन दी बदाए अपने सिम्रन अबे आश वेख दिस दी अपनी असलियत मैंनू हरवे ले याद रखने चाहिए जदो मेरी असलियत मैंनू हर वेल याद रहें लग भई ता मेरी कमजोरियां दा मेरे नाल उसे तरह कोई वास्ता नहीं रहना जिमें चानन दा हनेरे नाल कदी भी किसे वेले भी कोई वास्ता नहीं था सितंबर उन्नीसव पुंतारी पंजमी एडीशन वेले अपरेल उन्नीसव पुछवण जा इस किताब दी तीजी एडीशन वेले उन्नीसव पंतारी वेच आपने आपसमन दी लिखद्या में दस्या सी के मेरे पिताजी दाड़ी रंग देने ते मेरे को नो इस तरह करन दी आस रख देने इस करके मैं वस्मान लाउना इस तरह करन दा नतीजा है होया के 1901 वेच पहला मेरे पिताजी ने मैं नू दाड़ी रंग नी बंद करन दिया गया देती ते कुछ देर बाद खुद भी दाड़ी रंग नी बंद कर देती पावे सिख काउं दे तारमिक तबके विच दाड़ी रंग ना बाध बुरा समझा जाए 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 पर जिस उदारता ते विशाल देली नाल आतम साइंस लहर दे हजारा मेंबरा ने ते होर सिख पबलिक ने मेरी इस कमज़ोरी ने चले आए ते वे क्यां डिट कीता है मैं उना दा दिलों तनवा दी या एक दो काले मित्राणे मैंनू चिठियां राई राज के गालां भी कडी है ते आपने दुन्यावी पिता दी गल्त गाल मनननू मेरा नाम वा फोन वाड़ा अपराद भी आख्या पर क्योंके उना दियां गालां ते फिटकारां दी तै विच भी कोई शुब चिंता जा मेरे सुदार दी छाशी इसलिए मैं उना दा भी तनवा दी आज है के हुण ओए जान के खोशों अगे के ऐसी दो में पिता पुतर दाड़ी नहीं रंग दे मेरे सुदकारियोंग पिता जी सिरीमान सरदार लेना सिंग जी दे आतम साइंस रसाले वेच अच्छा पर रहे लेख जिनना में तराने पड़े ले ओँ मेरे नाल सैमत उनगे के ऐसे महापुर्ष पिता दी खुशी लई मैनू इस तनी करना चाहीदा सी एक होर ख्याल वी मैनू दाड़ी रंगण लई मुनासब लगदा सी दरसल दाड़ी नू रंगण वाला काला रंग मेरी अंदरली अपूरण तादा जहरा सबूत अते दिसदी निशानी सी मेरी शकल वेखद्या सार लोक मेरी अंदरली अवस्थातों अंदाजा ला सक देशन पर होन आपना ठीक मुल्प वाउन लई मेरे पास वो तरीका भी नहीं रहा एक गल जड़ी हुण में लिखनों नहीं रह सकदा जो के बंदगी नामें दी पहली एडिशन दे छपन वेले दीए ओ ए के ए किताब सायद कदे वी ना छप सकदी जे उस वेले मैनों दो आरतां दी वड़ी ते नितड़क मिल वरतन ना मिल दी देखो साड़ा परवार लहार एक अठा रही दा सी ते खान दान दा सारा पैसा मेरे पिता जी दे आथ वे सी जिन अनूस वेले तरमनाल कोई दिल चस्पी नहीं सी बंदगी नामें दी छपाई ते कागज आदे खर्च लई हजार रुपईया चाहिए दो सी ते पिता जी तो एर रुपईया मिलन दी आस नहीं सी दो तिन साल एक किताब ऐसे करके ना छप सकी एक दन मेरी हैरानी दी कोई हाद ना रही जदो मेरी वड़ी पैन सिरी मती चनन का और पते मेरी सुपत्नी बीबी रुवेल का और ने लोडीन दा रुपईया मेरे सामने लिया के रखा देता ते आख्या असी आपने जेवर गिर्वी राके सिर्फ ये दा प्रबंद कीता है और बंदगी नामा जरूर चापके रवेगा तुसी कागस दा पर बंद करो पिता जी तो चोरी च्छपाई लई पावें किताब लाओर दी बजाए अमरत सनो च्छपाई गई सी पर च्छपन मगरों आखर उसनो कारते लिए उनाई सी पिता जी ने पता लग गया असी ते पिता जी दियां चिडगा खांड लई ते आरसा पर पिता जी ने सिर्फ उस सुने आरे दा नाम पता पुछके जी दे को ल गयने रखे सन उस तो गयने वापस लेाके पैंड जी अते रवेल का और दे हवाले कर दे इस तरह आतम साइंस लेहर दी नी बजी हुन जाद आतम साइंस लेहर दे प्रेमियां वलों हर साड़ा हजारां परशंसा पतर मेरी नजर विचों गुजर देने ता मैंनो इना दोहां वीबियां दी वेले सिर कीती नितड़क साहता याद हों दी और ता चाउन ता की नहीं कर सक दिया सत्वी आडेशन वेले जून उननी सौप पैंट पता नहीं क्यों आपनी आजकल दी फोटो वाल वेके मेरा दिल शंती ते सितकार नाड़ पर जांदे पामे फोटो अजे भी मैंनो आपनी फोटो नहीं लग दी सन 1903 विच एक दिन बंगलावर विच जदो मैं अपनी लड़की देकार केसी शनान करके बेठा हो यासा ता मेरी सुपत्नी मेरी लड़की ते उस दापती सारे जणे मेरे पास सुथकार नाड़ा के खड़ो गया जदो मैं पुछया ता आखन लगे सान्नू त्वाडी खुली दाड़ी बड़ी चंगी लग दी उन एसे त्रही राण दे। जदो मैं शीशे वेच वेच वेखया ता खुली दाड़ी नाल पामे मैं आपने आपनू होरी कोई समझदा सा पार एक कोई होर मैंनू काफी जदो मैं शर्दा नाल आपने चेरन शीशे वेच वेच वेखया ता आपनी पुराणी थांते किसे चंगे गुर्शिक दे दर्शनी मैंनू होई। मेरी खुली दाड़ी ने मेरे दिल वेच अपने आप समन्दी खास जिम्मेवारी स्वै काबू ते सतकार दे जजबे पैदा ही नहीं कीते सगों कारबार में जिते भी जामा लोकी प्यार ते सतकार नाल मैंनू पेशाओ देने। खलकते वेच एक दुकान तो मैं कुछ खरीदना सी पर उस वेले दुकान वेच गाकांदी बड़ी पीड़ सी दुकान वेच वड़के मैं एक पासे खलोके उडीकन लग पया। इने वेच दुकान वाले ने जदो मैंनू परों वेख के अपने वाल बुलाया। ता मेरे अगे खड़े औरतां ते मरदाने सतकार वजों एक पासे होके मैंनू अगे जान दा मौका देता। चीज खरीदन मगरों मुड़ी वार जदो मैं सारियां दा तनवाद कीता। ता सारियां ने अगों मुस्करा के मैंनू नम्सकार कीती। दरसल गुर से खलाई दाड़ी बन्न ते दाड़ी खुली रखन वेच जेड़ा राज है नू दाड़ी खोड के रखन मगरों खुल दे। एक जून उन्नी सापैंट। तख्त राजा सोब है जे तख्त लाइक होई। जिन्नी सच बचानेयां सच राजे सेई। ए पूपत राजे ना आखियां दूजय पाहे दुख होई। कीता क्या सालाही है जिस जान दे बिलम ना होई। नेचल सचा एक है। गुर्मुख बूजय सोनेचल होई। मेरे अंदरों हमेशा ही एक आवाज आउदी रही है। बंदगी कार। नाम जब। बंदगी दे जरीये तुँ अपने अंदर लुकी पात्षाई हासल कर सकेंगा। बड़ा लंबा समा में इस आवाज दी बिलकुल कोई प्रवार ना की थी। कदे कदे हस के जवाब दे छड़ दसां पूखे पगत ना की जाए। फिर किसे डूंगे समंदर विच्चों लहरां दी तरह। ये आवाज लगातार आउनी शुरू गई। बंदगी कर बिन हर पजन नहीं छुटका रह। आखर मैं इस आवाज दे अगे अपने सारे शंके रख देते। मैं क्या, मैं बंदगी क्यों कराऊं अखा क्यों मीटां। दुनियां बड़ी सोनी हैं। इस विच सोने दरया, सोने पहाड, सोने अस्मान, सोने सितारे, सोने कार, सोने मितर, सोनیاं सिर्जा सब सोनیاں चीजानें। ये सुनके ये आवाज मद्दम पह गई ते मैं खुश होया कि शायद मैं इस आवाज नो सदा लई चुप करवा देता है पर कुछ चेर पिछों फिर मेरे अंदरों ये आवाज होर जोर नाल आउन लग पई बंदगी कर तेरे गुरू ने चूट नहीं आखिया अवर का आज तेरे कितैना काम जाँ फिर जनम बिर्था जात रंग माया कै जाँ फिर जे मैं सुखमनी साह वेच आखिया साथ ना चाला बिन पजन बिख्या सगली चार जेडी दुनिया तैनों बड़ी सोणी नजरों दी है न ये असल वेच तेरा आपना सोचन दा टांगे सुखिय काव पेख है सब सुखिया रोगी काय पाने सब रोगी जेस चीजनू कोई सोणी समझ दै ओ चीज उन्नू सोणी लगन लगबें दी दर्यात है नू सोणे लगदे न पर उस मानू जेस दे पुतर दी सने डुल्ले जांज दर्यातों पारों लगयां किसे दर्याती पेटा हो चुकी होए उस मानू एहा द्रया सप वरगा टेड़ा ते जैर प्रया लगदा होगेगा एह दर्या हर साल सेंकड़े पिंडान रोड के हजारां वसदे इंसानान उतबाद कर देंदेने पहाड तेनू जोने लगदेने पर कांगड़े दे पुचाल वेच चिथे गया लोकां देरिश्यदारान पुचके वेग जिन्नादी हनेरी दुनिया वेच ए पहाड जमदूत बनके नजरों देने तूं कहने तारे बड़े सोने ने पर पुच किसे बिरहन दे दिल कोड़ों सितारयां दा टेम्टि मौना उस दे विचोड़े नू किस तरह टिचरा कर दे दुनिया ना सोनी है ना कोजी है इसनू जिस निगाह नाल वेखो ओहो जी लग दी इस वास्ते तेरी आपने निगाह विच ही सब ताकत है इस ताकत नो भार दी बजाए अंदर वाले पासे वर्त के वेख तेरे सारे शंके दूरों जाणगे तैनों दुनिया दी असलियत समझा जाएगी तैनों मौदा डर्वी नहीं राएगा तेरे अंदर लिया ताकतां जग्ण गिया जिना दे समझे किसे दुनियावी ताकती कोई हस्ती नहीं रहेगी तू कहने पूखे पगत न कीजए पर असल विच बिना संतोख नहीं को राजय ही सच है मेरा विश्वासकार पूखन नु नविर्थ करन दा सब तों वड़ा साधन पगती है असली भुख पेट पर यां नहीं हट दी मन पर यां हट दी क्योंके मान सब पुखा दा सों मैं मन नु संतोख आउंदियां सब तृष्णामा नविर्थ हो जान गिया विखे ना सचे नाम बिन किसे ना लथी पूख है जां फिर सद्गुरु सिरी गुरु मरदाजी नहीं आख है सद्गुरु मिले हैं मन संतोख है तां फिर तृष्णा पूख ना होए इस तना बहुत लंबे समय तक अंदर ली आवाज नाल में टालम टोल कर दा रहा कही वार इसनों च अपीलां बंद ना होई आखर मैं तरमदी सचे अर्था वेचे पडचोड शुरू की थी मेरा मुड तो निश्चा सी के मैं सिखा दे कारजनम लिया है मैंनों शंतिवी गुरु नानक दी सिख्यातों ही मिलेगी इस वास्ते मैं बाबेदा बू आखड़काना शुरू की था श्री गुरु गरंत साहिब जी दी बाणी पामें मेरी मात पाशा वेच लिखी होई है पर इसनों चंगी तना समझना जरा खेचल मंग दै विचारवान खोजीनों कई सर्चे शंके पैदा उन्देने जिनन दूर करन वास्ते सिख्या वेच कोई तसल्ली बक्षपरबंद है नहीं गुर्बाणी दे नाम अब्यासी थे बाउत ने पर पच्मी विद्या दे पड़े लिखे दिमागां दिया मुश्कलानों नाओ खुद समझ देने नाओ दूर कर सकतेने मैं कुदरती ता और ते आंद विश्वासी नहीं है इस वास्ते जित्थे मैंनों गुरु गरं कि गुर्दवारे बिलकुल ठीक ने मेरी अकण होची है जड़ी अजे समझ नहीं सक दी इस तरह सबर नाल उडीक कीतेयां मेरी हमेशां अगवाई हुंदी रही सिम्रन करके कई वार ऐसे सुते सिद ही ख्याला आजान जीनानाल सल्लाँ परदे शंके छेनवेची दूर हो जान दे सन कई वार मेरी नजर विच्छों यह हो जी यह किताब बांत यह हो जाए लेख लंग आजान दे सन जीनान उपड़के मैं हैरान हो जान दा सा इस तरह जाबदा सी जिवें ओ मेरे शंक्यां दे जवाब विच ही लिखवाए गए ने इस तरह मेरे बहुत सारे सच्चे परम अते शक दूर हुन्दे रहे पावे मैं शुरू तोई इस अंदर ली आवाज दी बड़ी बेपरवाई करदा सा अते इस दे कैन अंसार में बहुत काटी चलिया फिर वी मेरी हैना नींदी गल सी के इस दे बावजूद ए आवाज मेरे कन्ना वेच गुंजनों ते मैंनो सिद्धे रस्ते वल लिजानों प्रेयरनों कदे नहीं सी हट दी हुण मैंनों इस आवाज दी बड़ी कदर है मैं इस दा बहुत तनवादी है ए आत्मा दी आवाज सब नों किसे ना किसे तरीके नाल जरूर टुमब दिये जगाउं दिये ते अपन अर्शी पैगाम सुनों दिये हर एक इन्सान अपनी अपनी आत्मिक अवस्था अनुसार इस आवाज नों पच्छान दे समझ दे तेंदे तों फाइदा उठाउं दे इस आवाज दी प्रेरनानाल में बहुत सारी ताहर में किताबां पढ़ियां कई महात्मा माँ पास जाके मैं अपने शंके निवर्द की थे अभियास दे जरीये आत्मिक असूला नों अजमाउन दा मैंनों शुरूतों इस शौक सी कई ऐसियां आत्मिक गुंजलाने जेडियां प्रतक ताउरते एक दूजे दे उल्ट दिस दियाने पर सिम्रण अभियास नाल समुची सचाई नजराउं दियाने इस वास्ते मेरी खोज दा तरीका तनमपस्त का पढ़ दिया सच्चे गुर्मखांदा संग करना ते उना दे उपदेशानों बंदगी दे जरीये परतक वेखना समझना ते अजमाउन दी कुशिश करनी ते नतीजा नोट कर लेना ए मेरा शौक सी मावे आज तक मैं संपूरण नहीं हो सक्या ते अजे वी मैं बड़ी वार तरस योग हालते विच फस जाना मैं पोग बलास्दा शुकी नहीं पर इस तरी जात दी खिच अते संदरता दे चालतों अजे तक मैं पूरी तना अजाद नहीं हो सक्या इस कमजोरी ने मेरी बंदगी दे रस्ते विच बड़े विगन पाये ने फिर वी सिम्रन कमाई ने जेडी मेरी दुनिया विच तबदीली लियां दी ये आते नमे जीवन दात जर्बा कराये ओ मेरा दिल ही जान दे मेरी इस नमी दुनिया वेच दुख है नहीं संताप जां कलपन नहीं पटकना पोख त्रिश्ना नहीं अनंद ही अनंद है शांती ही शांती है शरूर अते बेप्रवाही है इस अंदरली दुनिया वेच छेन पार रेंड दी बराबरी बारली दुनिया दे वड़े तों वड़े रासत दे पदारत भी नहीं कर सकते उनना दा मुकाबला सूरज ते टटैने दे चानन दे मुकाबले वाली गल्ले पावे कुद्रत ने जिस किर्पा अते द्रिया दिली नाल सच दी तलाश विच मेरी मदद की थी है उस दा बदला ते मैं किसे भी हालत विच नहीं दे सक्दा पर फिर भी उस शुकर नो मैं इस किताब दे रहीं परगट करना चाना जिस नाल मेरा देल पर पूरे ते मेरा सिर हर वेले वाई गुरू दे चरना विच नियों है रेंदे शैद किसे लोड़ वंद रबदे प्यारे दी कोई गुझल खुल सके ते उसनों सच दी तलाश विच मदद मिल सके पच्मी ख्याला दे प्रभाव हेट नाजवान मदा प्रस्त ते नास तक हुंदे जा रहे ने जिना नाल ना ते नराज हो हैं कोई फायदा है ते नाई बे फिकर जा बे प्रभाव होयां मुश्कल हाल हों दी इस हालत नूं ठीक करन दा सब तो चंगा तरीक है अपने प्याओ दादे दे खजाने नूं खोड के इना प्रामादे अगे रख देना सचाई दा उनना तरीकें वेच परचार होना चाहीद है जिना नाल विद्वान तबके दे विचार अते दिमाग होते असर होगे अज कल दे समय वेच किसे चीज़ दी लोड ते वड़े आई नूं दुनिया ओदों तक मन वास्ते त्यार नहीं जदों तक जिन्दगी वेच उस दे अमली ता और ते लाब जा फायदे चंगी तरह साबत ना कीते जा सकन। दुनिया आम ता और ते रबदी बंदगी साच दी खोज ते तरम दी लोड नूं बड़ा बे फायदा समझन लग भाई है। इस वेच दुनिया दा ओना दोस नहीं जिन्ना तरम ते ओना दे परचार कांद है। जिन्ना ने तरम दे असली रुहानी पाव आत्मिक पहलू नूं ना खुद समझे ना कमाया ते ना दुनिया दे सामने पेश कीता है। मेरा यकीन है के तरम दी सही तर्जमानी बंदे नूं देवता ते दुनिया नूं स्वर्ग बना सक दिये। ते जदों तक तरम दी गल्त तर्जमानी उन दी रहेगी। गल्त व्याख्या उन दी रहेगी। उधों तक बंदे शैतान ते ए दुनिया मकारी बे रहमी ते बे इंसाफी दा अड़ा बनी रवेगी कसूरों ना तरम्दा नहीं जिनना तरम्दे समझ ही इन खुद गर्ज ते छोटी द्रिष्टी वाले परचार कांद है मेरे ख्याल वेच पच्छम ते पूरब दियां सारियां मुश्कलां दा पक्का इलाज तरम्दी असली ते सची सिख्या वेचे तरम्दे सई परचार नाड असी आपणी ते तरम्दे गल्द परचारतों तंग आई दुनिया दी हालतनों सुदार के जमीन उते रहें दियाओं हैं भी रबी हुलारे ले सकने हैं बंदगी करन दे बेश्चुमार दुन्यावी ते आत्मिक फाइदेने जिस तरह के बंदगी करन नाल ए देल द्रिड ते दिमाग साफ हो जान दे ब्रीक तो ब्रीक विचार करन दे भी काबल हो जाईदे दुन्यावी त्रक्की वास्ते दो में गला बढ़ियां जरूरी ने ते सिर्फ इन वास्ते इत्तरम दी अगवाई बढ़ियां बढ़ियां बंदगी करन नाल आधर्शक जिसमानी सेत हासल हो सक दिये सेत दियां हजारां न्यामतां दा असली स्वाद सिर्फ नाम जबन वालाई मान सकते है अवल तां बंदगी करन वाले नो कोई बिमारी हो दी नहीं पर जे कदे कोई आवे भी तां खुद बखुद बगैर द्वाईयां दी मदद नाल जां काटतों काटदवाईयां दी मदद नाली बंदगी दी दशा विच पाँच जान नाल बिमारी दूर हो जान दी बंदगी दे उचे मंडला विच पाँच के अब्यासी बिमारीयां ते मौत दे पहतों बिलकुल रहत हो जान दे जिन्नी साच्विसारया से दुखिये चले रोए अथ्वा दूख दर्द पर्म पाउन नस्या करण हार नानक मन बस्या जां फिर रोग सोग सब दोख बिनासें जबत नाम मुरारी अथ्वा जो हर हर नाम ते आएंदे तेन जम नेड ना आवे ओ दूजे बिमार लोका नूँ अपनी रुहानी चू नाल राजी करण दे योग बन जांदे बंदगी करण नाल इस महावाग दी सचाई प्रतक नजरों दी सदा रहे कंचम सी काया रोग ना कम हूं प्यापे राब नाल जुड़या होया मनुख अपने आपनू बीमारियां तों हादसेयां तों ते मौध दे डर तों रहत वेखड है ताती वाव न लगई पारब्रम शरणाई चावगिर्द हमारे रामकार दुख लगए ना पाई बंदगी करनवाले दियां सब जरूरी ते आम लोड़ा दुणियावी जा आत्मिक अपने आप पूरियां उदिया रहें दियाने एथों तक के उसनों मंगन दी लोड नहीं रहें दी हाथ अड़न दी आदत पुल जाँ दिया ते उस दी पोखते तृष्णा दूरो जाँ दियाने सथग्रू जी आखदे ने तिसकी तृष्णा पोख सब उतरे जो हर हर नाम तयाव है बंदगी करन दे तरीके नाल रब नाल एक होन दी जाच आ जाँ दिया ते इस तरह रब नाल एक होन रब दिया सारिया ताकतां ते खूबिया बंदगी करन वाले विच आजाँ दिया बंदगी करन नाल आदमी नो ओख जाना लब दै जिस दी पाल विच सारी दुनिया जाँ दी चान ना जान दी होई पटकरी जान बेजार ते बेबलो रही सत्गरू जी आखदे ने गुजडा लद्दम लाल मत्य ही परगट थिया सोई सुहावा थान जित थै पिरिय नानक जी तू उठिया फिर मेरे सत्गरू जी इस तरह समझाओ देने जान तू मेरे वल हैं ता क्या मुच्छंदा तोद सब किछ मैनों सौंपया जान तेरा बंदा लख मी तोट ना आवई खाए खर्च रहंदा लख 84 मेदनी सब सेव करंदा एह वैरी मित्तर सब कीतिया ने मंगें मंदा लेखा कोई ना पुच्छाई जान हार बखशंदा अनद भया सुखपाया मेल गोर गोविंदा सब भेक आज सवारे हैं जान तोद पावंदा की ए फाइदे काफी नहीं के ए ना वास्ते उद्दम खोज जा मेनद कीती जावे की ए ना ना लोके ते कटिया ते ममूली चीजानों हासल करने यसी पूरा जोर पूरा वक्त ते सारा कुझ निचावर नहीं कर देंदे खुशियां ते सुखां दे परचामयां वास्ते हैं हर रोज मारे मारे फिरने पर सची खुशी सदा दे सुख एथों दे ते अग्गों दे अटल अनांदनों हासल करन दा सनुख्यार तक नहीं हो दा कि साड़ी हर पासे दी नाकामया भी निरास्ता ते परिशानी दा कारण साड़ी ताकल दी गल्त वरतों था नहीं हाँ नाम जपन वाड़ा बंदा सारे ब्रहमंडनों अपने प्यावदी चीज़ समझ दे ते संसार वेच मालक बनके फिर दे दुनिया दियां सब शक्तियां उस दे नाल नाल चल दियां पर दी तुनियाने क्योंके उस सारा कुछ दे प्यावदी मलकीय तुनियाने फिर कि ते जाके उसनू इस तर्दी में तेरी सिकदारी दे अर्थ समझ विच आउँ देने ते उस दी तबीयत पात्षाह वाली हो जान दी है क्योंके उपने पिता नो पात्षाह दा पात्षा अते अटल सुल्तान वेख दे हैं नाम जपन वाले पुर्शनों ऐसे आत्मिक गुर ऐसे फार्मुले याद हो जान दे ने जी दे नाल ओ करतार वायगरुनों हरवेले अपने कोड रख सकते जित्थे जावे वायगरु अंदे नाल रहें दे तियों महसूस करदे करबाहर तेरा प्रवासा तुँ जन के हैं संग हरवायगरु दे ताकत नाल अभ्यासी व्यक्ति पहलों अपनिया मंदिया वास्नावानु जित्थे मन नू जित्थे परकिर्ती जा मटीरियल नू जित्थे फिर दुनियां दा मालक बन दे ते सारे ब्रैमंड नू अपनी मर्जी विच अपने हुकम अन्शार चलदा होया जदों कोई चीज जितन वाली ना रवे ता अपने पिता दे चर्णा वेच हमेशा लई अपनी खुशी नाल अपनी मर्जी अन्शार समा जान दे पुत्तर दे पिता वेच समा जान दा अर्थ पिता दा रूप हो जाने जित्ते पिता पुत्तर वेच पेद नहीं रहीं दा इस तरह लगदा है जिमें पुत्तर दे कदे है यह नहीं सी पिता ही पिता सी अते पुत्तर सिर्फ पिता दा एक कौतक ही सी जिस अवस्था वेच पगत कबीर आख देने अब तो जाये चड़े सिंगासन मिल है सारंग पानी राम कबीरा एक भए है कोई ना सक्काय पछानी इन आउचियां वस्थामावेच पहुंचना सचे खोजी वास्ते कोई मुश्कल गल नहीं इस सब सुचे आत्मिक मुनारे गुर्मुखां गुर्सिखां वास्ते ही बनाएगाए ने तांके वे ना मुनारें मेच बैके रबी नजर नाल सारे संसारवल तक सकन हर एक गुर्मुख प्यारेदा इन आउचियां आत्मिक अवस्थामाते उनाई आके जिनना एक पुतर नो अपने बाप दी जायदाद ते हक होंदे पिता पुतर दियां चीजां कोई बंडियां हो या नहीं दियां गुर्मुखो इस पासे वाल सचे दिल नाल एक कदम उठाके विखो स्रिष्टी पार्दियां सूखम ताकतां तुहनू किस तरह मदद करनवास्ते दौड़ दियां कि मैं करतार तैनू मिलन लई आपनी मेबलतादा प्रिक्टावा करदा नेक नीती नाल निमानाओ के बंदगी कार हम्बला मार ते पाई गुर्दास दे कथन दी सचाई परता के वे चर्ण शर्ण गुर एक पैंडा जाये चल सत्गुर कोट पैंडा अगय होए लेत है इस किताब विच मेरे आत्मिक तजर्बे लिखे वे ने हो सकत है किसे होर गुर्मख नाम अब्यासी दे आत्मिक तजर्बिया नाल ये लिखत पूरी तरह सैमत ना होए इन आविच कोई गलती ना होनदा कोई दावा नहीं सगों सिर्फ गुर्षिखां वेच साचदी खोज दा उत्षा पैदा करने ते इस खोज वेच पए होए सुबा गे हमसफर गुर्षिखां दा होसला वदावना है आत्मिक खोज वेच सारे परम ते सारे शंके उपजने जरूरी ने जदों तक के शंके साफना ओजान आत्मेक त्रक्की रुकी रेंदी शंके दूर करन वास्ते संत जना महापुर्षां महात्मावां दा मेल ते ओना दी परसंता वी बड़ी जरूरी है पर आजकल दे समय वेच सचे नाम अब्यासी जो गुरू नानक दे नुकता निगातों आप जानों होन ते दूजयानों खास करके पंच्मी विद्या पड़े लिख्यानों मदद देन दे योग होन ए मिलने कोई सौखा कम नहीं इस किताब विच इस मुश्कल नों किसे हादता के दूर करण दा यतन कीता गये बगुत सारे गुर्मकांदा ख्यार है कि आत्मिक गयान जा आपने आत्मिक तजर्बे आम लोका नों दसने नहीं चाहिए यह क्योंके पहली गल, आम लोक आत्मिक सचाई नु समझन दे योग नीम दे, ते कई वार बजाये फायदे दे नुकसान उठा लें देने दूसरा, आत्मिक ग्यान बड़ी दुड़ाब चीज है, ते इसनु सस्ता नहीं करना चाहिए ते तीजरा, आपने तजर्बे दसन नाल मानता होन लग पहीं दिये, ते हंकार हो जान दे, चौथा, आत्मिक दात वंडेयां आपने आपेच उन ताई, ते कमजोरी आ जान दि, मैं इना सारियां गलानु चंगी तना विचारे है, ते इस नतीजे ते पहुंचियां, के पहली आत्मिक सचाई दसन विच किसे हालत विच भी किसे दा कोई नुकसान नहीं हुंदा, शिरी गुरु ग्रंद साहिब जी विच सचाई दा बड़े सपष्ट अते जोरदार अक्रा विच परचार कीता गया, हरेक सिख दा इस परचार नू आम लोकां तक पुचाना फरजे, न आपनी च्छाती विच बंद रखन नाल, आते खुला परचार ना करन नाल, अज आत्मिक खोज ते आत्मिक खोजी अलोप हो रहें, कई लोग आत्मिक ग्यान नू बड़ी बे लोड़ी, ते विल यांदे कम करनवाली गल समझ देने, हालांके कोई वक्त सी, कि आत्मिक ग्य आत्मिक ग्यान विद्यादा अत जरूरी हिस्सा गिन्याँ जांदा सी, नंबर तिन, जैसी नियत तैसी मुराद हों दी है, जेडा बंदा, नेक नीती नाल, शरबत दे पढ़े वास्ते अपने तजर्बे पेश करदा है, उसनों ते फाल हमेशा पलाई दी शकल विच मिलद कदे हंकार नी पैदा हुंदा, आदमीं दी मानता कई हालता विच उसनों सगों नर्मान बना देंदी, सचे गुर्षेख दी निगा विच सिखी दे रुत्बे नालों, दुनियां दे दित्ते सब रुत्बे मान ते खिताब, छोटे ते ममूली हुंदे ने, नमबर चार, आत्मिक दात वन्रियां कट दी नहीं हुंदी, एथे वी नियत ते मुराद वाड़ा असूल ही कम कर दे, जिस ख्याल नाल आत्मिक परचार कीता जाए, उस दा वैसा ही फाल निकल दे, कदे मैं लोक छेप के पजन करनू बड़ा चंगा समझ दाशा, ते पहली आवस्थामा वेच वैसे अभ्यासी नू इस तरह ही करना चाहिए, मैंनू सिम्रन भ्यास दा शाओक आपने दादी जी दे सत सांगतों शुरू है, वी पची साल मैं बड़ा लोक छेप के सिम्रन भ्यास कीता है, आपने रिशेदारां इस तरी अते बाल बचयानू ते दोस्तानू भी पतानी लगन देता, हद दी रात नू जागन ते स्वेर सार सौ जान दी आदत नाल आपनी खोज नू मैं काफी हद तक गुपत रख सकयां। पर किसे खास वकतों बाद आपने आत्मिक तजर्बयानू गुपत रखना मैं खुदगर्शी समझना। आपनी खोज ते आपने दी जीवन तजर्बयनू दुनिया दी सेवा वेच पेश्ट करना। कुल इनसानी तजर्बयनू अमीर बनाना ते वुदवन है। मैडम डी स्टील दे कथन अंसार। सर्च फार ट्रूथ इस दी नोबलेस्ट अकूपिशन आफ ए मैन। इस पबलिस्टी इस ड्यूटी। पाव सचाई दी खोज ते उस दा प्रचार इंसान दा परमतर्म होना चाहिए। इस किताब विच मैं अपने तजर्बें बगैर किसे संकोत दे ते बगैर किसे वदे काटे दे। बिलकुल आम अक्रा मिच बियान करन दे यतन कीता है। इस तरह करन नाल मैं आत्मे के दृष्टी तों गरीब जांक कमजोर नहीं होया। सगों मेरा बहुत पढ़ा होया। मेरे कई ख्याल इस किताब दे लिखन नाल साफ ते द्रड हो गया। जिवें इस खुब विचों जिनना पाणी कडिये और नई ताजा पाणी हो रा जांद है। आत्मिक कमाई वंडियां थोड़ी नहीं उंदी सगों होर वद दिये। ते इस तरह होना भी चाहिए। एओ खजानें जिस दे बारे विच क्या गया है। खावें खर्चें राल मिल पाई। तोट ना आवें वद दो जाई। कहो नानक जिस मस्तक लेख लिखाए सो एथ खजानें लया रलाए। एक जून उन्नी सौ सेंटी। कर बंदे तूं बंदगी जिचर कट मैं साह। बंदगी नामा पाव सच दी प्राप्ती दे साधन। सिख दा असली मतलब सिखन दा अविलाशी साच दा खोजी जां ग्यान दा मुतलाशी हुंद है। साच दी तलाश सिख दे जीवन दा आधार अते आधरश है। ये स्रीरते स्रीर दियां सब खेडां खेड़दा हुया। माया विचों लंगदा दसानवां दी कमाई करदा ग्रिस्ती दे सारे फरजने बाउंदा। बाल बच्चे इस्तरी मां पिता रिष्टेदारां दोस्तां। काउम जा मुलक दे दुनियां दी सेवा करदा हुयां। अपने खियाल विच इन असारें तों वकर आरा है। दुनियां दे सब स्वाला नुल्धा राल करदा हुया। अपने सम्ण अपनी असलियत दी पचछान स्वालीन नवी सब ।ों खास संभदा। ते उसनों जिन्दगी दे राज नो समझन दी खाहश जिन्दगी दे किसे हिसे विच भी चैन नहीं लेन देंदी उस दी रीज, उस दी तलाश, शाउक, खोज ते ओ दी जिन्दगी, जिन्दगी नो समझ नहीं हुंदा है उसनों आपनी काम्याभी ते पूरा विश्वास हुंदे है इस वास्ते ओ उत्षा आते द्रड़ता दा रूप बनके रहींदे सिख ते हार दुनिया दी कोई खिच, कोई लालच, कोई रुकावट सिख दे जमंदरू, खोद दे सुबा नू दबा रही सकती वो माया तों, पाप तों, इन्सानी कमजोरियां तों, कई वार हार खा सकते बुरी तरह हार सकते परवे ना तो जित्या नहीं जा सकते उसनों सुबावगी पता हुंदे है के रसा कशी विच, कश्मकश विच, लड़ाई विच जित उसे तिरदी हुंदी है, जड़ी अखीर विच जित्या इस करके ओ मुश्कलानू हमेशा हाथी दी तरह पैरा एठल लिताड़ दै आपनी खोद दी तों विच आपनी आखरी जित दे यकीन दी तसल्ली विच आपने रस्ते ते अडोल तुरी जान दै वो दे पैरा वेचे कंडे चुब सकदे न, जखमी कर सकदे न, पर उसनू अगां तुरन तों रोक नहीं सकदे वो इस रस्ते वेचे डिग सकदे, हड़ गुड़े तुडवा सकदे, पर उस दी नजर हमेशा पुची रें दी ये जिसकार के वो डिगदा, टैंदा, उठदा, कपड़े चाड़दा, ते आपने सफर नू काइम रखदा है, ते आपनी खोज भी जारी रखदा है शेख दा निश्चा शेख नू गुरुनान को ते उनना प्रोसा हुंदा है, जिनना बचे नू मां हुंदे उसनू यकीन है के गुरुनान क देवजी दी उंगली फड़के, ओएस दुनिया दे मिल्ले विच, पीड पाड विच, रौले गौले विच, कदे गवाच नहीं सकदा ओपने गुरुदेव दे बचना विच पूरण विश्वास रख दे, गुरुबानी नू सच समझ दे, पर आपने विश्वास नू अंध विश्वास नई बनन देंदा वो गुरु दे हार बचन नू स्याना ते होन हार विद्यार्थी होन दी तरह पूरे तार ते समझन दी कोशिश कर दा है वो उसनू पता हुं दे के जदों ताक समझ ठीक ना ओवे ग्यान प्रापत ना ओवे इंसान दे करम ठीक तार ते दृस्त नहीं हो सकते इस वास्ते गुरु दे बचना दी सचाई नू अटल मनदा ओयावी उना नू समझन दी वर्तों वेच ल्याउन दी ते अजमाईश दी कसावटी ते लाके विखन दी दलेरी रख दे सिख दा सबर सिख नूए भी पता हुंदा है के जिस चीज दी ओ खोज करनी चाऊंदा है ओ दुनिया दियां सब खोजा तो मुश्कल खोजा है काड़ी ते जल्द बाजी नाल कामनी चलना इसलिए उस दा सबर पहाड वर्गा द्रिड ते गंबीर हुंदा है ओ स्विच इंतजार करन दी पूरी शक्ती हुंदी है ओ जित्थे आपने गुरुदेव दे बचनानू नहीं समझदा होते ठैर जान दे हाथ जोड के निर्मानों के हाडे पाके पुबा मार के समझन वास्ते रोष्णी वास्ते ते रहनुमाई वास्ते अरदास करदे ते संतोख नाल अपनी अरदास दा पाल उडीक दे ओ जान दे के उस दी अवस्था नुशार उसनों वाई गुरुदे अपार पंडार विच्छों रोष्णी आउनी वाई गुरुदे करविच किसे गल्दा काटा नहीं पर हरेक पुर्ष्णी वस्थे हाला दे मताबक जायज जरूरत अनसार दातां मिल दियाने इस वास्ते सिक सचे आशका वांग इंतजार दी ताकत रख दे हाफिज शिराजी दे कथन अनसार रोजे बरसी बावसल हाफिज गर ताकत इंतजार दारी वो जान दे कि उसने मनुकतों देवता बनने ते एना दोहा हालता वेच जेड़ा जमीन असमान दा फासल है वो उसने ही तै करने ते एह तबदील एक दोधना वेच नहीं दी एक आम ते जीवन पार वेच भी सिरे चड़ जावे तां खुश किसम दी इस वास्ते उत्ती रज़ते प्रोशे नू आपने सफर दे पके साथ ही बनाई रखते है सिक सच्चा सिपाई है इसले यो नाकामयाबियां तो कप्राउधा नहीं बढ़के मुकाबला करके उन्हानु जित दे खंडे दा अम्रे तोसनु सई अर्था मेंच पूरा सिपाई बना दे शस्तर फड़के चूट जुलम बेन साफी ना लड़न दी भी समरता रखते अथे आपने मन नाल मन दियां कमजोरियां तो पैदा होईयां अनेका मुसीबता नाल भी अठे पैर जुट्या रहीं दे पापां दियां मून यां फाजानु कटदा टुकडे टुकडे करदा पैरां हेठल ताड़दा अग्गे तुड़े आजांदे शेख दा मन रणपुमी हुंदे जिस विच वो अपने पुराणे सदियां दे बने होए मनुखी सुबान आल हरवे ले युद करदे ते हरवे ले खटा पटी रखदे सेख वास्ते निडार होना हिमती होना ते सच वास्ते सब कुछ कुरबान करन ले त्यार होना बहुत जरूरी सच सब कुछ दी कुरबान नहीं मंग दै क्योंकि जिते सच वे ओथे होर कुछ रही नहीं सकदा सिख दा आदर्श सिख वास्ते अमरित शकना रैत रखनी गुरबानी पड़नी कीरतन करना सुनना सब कुछ जरूरी है पर सिख दी असली रीज ते त्रिशना वाईगरू दे दर्शन वाईगरू दी समझ वाईगरू वेच लीनता ते वाईगरू रूप होके वाईगरू वेच समा जाने जिस पुर्शनु आपने मनुरत दा मकसद दा निशाने दा सावत और ते पता होए ओ निश्चे ही कदे ना कदे उथे अपड़ पैंदा मैं पहलों पहले टे आस पड़ना शहीदियां सुननियां सिखी समझ दा साव पर जिमें जिमें मैंनों हो शौðी गई मैं टे आस ना लों टे रे रास गुर्बानी वेच मनना शुरू कीता कीलतन सुनन पाठ करन गुर्द्वारे जाके मथा टेकन जां कारशरी गुरु ग्रंद साब दे रोजाना दर्शन करन वेच मेरी बड़ी तसल्ली हुंदी सी पर मेरी पूरी तसल्ली ये थे भी नहीं सी होई मेरी आत्मा इस सब कुछ नूं कबूल करन मगरों वेच त्रिपत्य परसंद नहीं सी होँदी पुखी रहिंदी सी मेरी आत्मा कोई अटल सोख पाड़ दी सी जेडा सोख आद मद जो अंत निवा है सो साजन मेरा मन चाह है हरकी प्रीत सदा संग चल ले दयाड पुर्ख पूरण प्रत पल ले रहाओ बिनसत नहीं छोड ना जाए जैं पेखा तें रया समाए सुन्दर सुगड चतुर जीदाता पाई पूत पिता प्रभमाता जीवन प्राण अधार मेरी रास प्रीत लाई कर रिदय निवास माया सिल्क काटी गोपाल कर अपना लीनो नदर निहाल सिमर सिमर काटे सब रोग चरन त्यान सर्व सुख पोग पूरण पुरख नवतान नित बल्ला हर अंतर बाहर संग रख वल्ला काउनान का हार हार पदचीन सर्वस नाम पगत काउदीन महफर गुरबानी दा पाठ किसे होर तरीके अन्शार करना शुरू की था पंज सत वार गुरू गरंथ साहब जी दा पाठ प्यार नाल समय समझ के करन तो बाद मैंनो गुरु गुरंद साहब जी विचों खास करके दसियां उयां दो चीजां लबियां एक वाई गुरु ते दूसरा उस दी प्राप्ती दा सादन वाई गुरु दा नाम मैं नहीं कह सकदा के कोई सौखा कम सी असान रस्ता सी पर इस दे रस्ते जोब, शान्ती, खुशी ते अनंद मैंनू मिलेने उनना दे मुकाबले विच मैं आपनी सारी मेनुत, सारी कालणा सारी कोशिश ममूली समझना मैंनू ते जिमें कौड़ी बदले हीरा मिल गया है जदो मैं दुनियां दे लोकाणू ममूली ते आरजी मायक सुखाँ वास्ते एनी कालणा कालदियां वेखना ता अपने आपनू ओना दे मुकाबले विच ममूली कोशिश दे बदले एड़ी वड मुली दात मिलन ते अपने तन पाग समझना गुर्बानी गौडी महला पंजवा गुर्पूरे मेरी पैज रखाई गुर्पूरे मेरी पैज रखाई गुर्पूरे बचन त्यायो मोहे नाओं गुर्पर साद मोहे मिलिया थाओं रहाओ गुर्पूरे बचन सुन रसनव खाणी गुर्किरपाते अम्रित मेरी बाणी गुर्के बचन मिटिया मेरा आप गुर्की दयाते मेरा वड़ परताप गुर्के बचन मिटिया मेरा परहम गुर्के बचन पेखियो सब ब्रहम गुर्के बचन कीनो राज जोग गुर्के संग तर्या सब लोग गुर्के बचन मेरे कारज सिद गुर्के बचन पाया नाओ निद जिन जिन कीनी मेरे गुर्की असातिस की कटिया जम की फसा गुर्के बचन जागया मेरा करम नानक गुर पेटिया पार ब्रम गुर्बानी दा रुत्बा गुरू दे बचन सिख्या उपदेश गुरू हुंदेने गुरू दे सरीर गुरू नहीं हुंदा गुरू दे सरीर दी उचता पवित्तर ताते सितकार इस वास्ते हुंदा कि उस विचों गुरू दे बचन गुरू दे उपदेश निकल देने जो मनुखतों देवता बना देन दी शक्ती रख देने गुरु गरंद साहिब इचे दर्जमानी सिरी गुरु नानक देव जी अते होर गुरुआं पगतां दे बचन जाउपदेश ने उन्ना दी आत्मा दे दर्शन ने ये उन्ना दी स्पिर्ट है उन्ना दे जीवन द अत्जर्ब है इस तरह सिरी गुरु गरंद साहिब जी गुरुआं दी देही तों किसे हालत विच भी काट सतकार योग नहीं बाणी गुरु गुरु है बाणी विच बाणी अम्रित सारे अत्वा सत्गुर बचन बचन है सत्गुर पाधर मुक्त जनावैगो बचन कैन वाले बंदे दे मन दी जेड़ी अवस्था हो वेना बचन सुनन वाले दे मन दी ओहा अवस्था हो जांदी है जिस अवस्था तो बचन निकले सुनन वाले दे मन दी ओ अवस्था बन जाँदी बचन एक ताकत है जदू है गुर्बाणी क्योंके गुरू साहबान दे मन दी ओस उच अवस्था विचों पैदा होई जिते हौमेदा नास दे ब्रह्म दा प्रकाश हुंदे जिते इंसान खतम हो जान दे ते सिर्फ रब ही रब रह जान दे इस वास्थे गुर्बाणी पढ़न सुनन नाल मान अस्थूल मंडला तो निकल के सूखम आतमिक मंडल वेच पाउन जान दे ते द्रगा दे चलका अरे वेह दे एक गल सोडा आने सच तुर्की बाणी आई तिन सगली चिंत मिटाई अथवा गुरु रामदास जी आख देन सत्गुर्की बाणी सत्थ कर जानाउं गुर्शिखो हार करता आप मुहों कढ़ाए जिस निर्वैर ते निर्पैया अस्थान ब्रह्मतों गुर्बाणी पैदा होईए ये सुनन जाँ पढ़न वाले नो उसे अस्थान वेच पुचाशक दीए ये कारण है के गुर्बाणी नो मन्टिका के पढ़ेयां जाँ सुनेयां मन, शांत, निर्वैर ते निर्पैय हो जान दे गुर्बाणी मन्दियां सब बीमारियां दा इलाज जिस तरह मेटीरिया मेडिका वेच श्रीर दियां सब बीमारियां दा जिकरते इलाज उन दे उसे तरह स्रीगरु ग्रंद साहिब जी वेच मन्दियां सब बीमारियां दा जिकरते इलाज मजूदे इसे करके मन दी हर भी मारी दा रोगी सिरी गुरु ग्रंत साहिब जी दे पाठतों संती हासल कर दे गुर्बाणी सब अवस्थावां दे पुर्शां दी अगवाई कर दी गुर्बाणी नू गुरु रूप समझ के पड़न वाड़ा जिस अवस्थादा पुरुश होवेगा उसनू उसे अवस्थादे इशारे समझ पेंदेने ते आपने वाल खिच देने जिवे जिवे इंसान दी अवस्था बदल दी जावे गुर्बाणी एक सचे अवस्थाद वांग उस दी रहनुमाई भी बदल देंदी फिर ओहा शबद मन ते चोट कर देने प्रेर देने जिनन दी मननू लोड़न दी इसे करके गुर्बाणी दे जिनने पाठ करी जाओ नमी समझ नमे अर्थ नमिया वीचारां पैदा हुंदी यान ते जदों तक इंसान पूरण वस्था वेच नाम पहुंजावे गुर्बाणी राही उस दी इसे तरह रहनुमाई हुंदी चली जाँदी आपणी आत्मे का वस्था लबणी हर आदमी दी आत्मे का वस्था एकोजई नहीं हुंदी सिरी गुरू गरंद साहिव जी वेच सब तरह दी आत्मे का वस्था वास्थे रहनुमाई है हिदायता ने आम गुर्षिक्खान नु दिकत य нов ई कि ओ सिरी गुरू ग्रंद साहिब जी विच्चों किस किसम दे वाका नू अपनी अवस्था दे अनकूल ते आपनी आत्मिक उनती लई जरूरी समझन। इस दिक्कत नू दूर करन दा जड़ा तरीका मैं सफलता नाल वरतिया ओ एसी कि जिस किसम दे वाक मैंनू चंगीत ना समझ पहें दे सान। ते जिस किसम दे वाक मैं बाउत पसंद करदा सां। ओ वाक जा उनना वेच दसियां हिदायता अपनी आत्मिक उनती लई मैं जरूरी समझ दा सां। जिमें कईया नू वेराग दे शबद, कईया नू निर्मानता ते बेंती ते शबद, कईया नू पगती ते नामक माई वाले शबद, ते कईया नू ग्यान दे शबद बड़े चंगे लगदेने। जहां इको बंदे नू आपनी खोज दे दोरान कदे वैराग, कदे निर्मानता, जहां अरदास वाले, ते कदे पगती जहां सिम्रण कमाई वाले, कदे ग्यान वाले शब्द चंगे लगदेने, ते दिल ते बाउत असर करदेने, इस दा कारण ये उन्द है के वक्ष वक्री आत्मिक अवस्थानों वक्ष वक्री अगवाई दी लोड़न दी, ते गुर्बानी दे उसे अवस्था दे शब्द मनते ज्यादा असर करदेने, जिस अवस्था दा अभ्यासी जां गुर्मुख उस वेले ओ आप हुंदे, गुर्बानी वेच स्वेविरू दी ख्याल, कई गुर्बानी वेचे हो जाए शब्द मिल देने, जिनना दा मतलब प्रताखता औरते एक दूजे दे उल्ट परती तो हुंदे, जिस तरहां किते लिख्या हुवे, सुन सकिये मिल उद्दम करे हां, मनाय लें हर कंते, ते फिर किते लिख्या हुवेगा, प्रभबां पकर जि सोच संजम, ना ही इन विदे छुटकार, प्रताखता औरते दोमे उपदेश, सेल्फ कंट्राडिक्टरी, पाव स्वै विरोधी लग देने, पहला उद्दम करन दी प्रेरने, कोशिश करके वाईगरूनू, मिलन दी प्रेरने, ते फिर आख देने कोशिश नाल, हीले नाल, जापताप नाल, पाठ नाल, वाईगरून नहीं मिलदा, वाईगरूनू सिर्फोई मिल सकते, जिस उते उस दी आपनी मेरोवे, ते जिस दा हाथ फाड़के उ आपने वाल खिचे, ते हनेरे खूतों कड लवे, इस तरह दे कई शबद स्वै विरोधी लग देने, पर असल विच ए एक दूजे दे उल्ट नहीं हुंदे, वक्षो वक्री अवस्था दे इंसानना वास्ते वक्षो वक्रे इशारे हुंदे ने, उद्दम ते हुकम, बंदगी हमेशा उद्दम कोशिश ते यतननाल शुरूं दिये, पर जदों अब्यासी विच अनपावदियाक खु पुर्खु दे इच्छा सी, उसदा हाथ सी, उसदी मदद सी, हार कदम ते हार फुरने दे मगर रब दी मर्जी ते उसदा हुकम सी, वो अपनी पिछली सारी जिंदगी नू मवजूदा जिंदगी दी नी अते त्यारी वेख दै, उसदे ख्याल वेच बड़ी तबदीली आ विचारना शुरू कर दे, इस तरह होना भी जरूरी चाहिए, एक ममूली इंसान तों देवता सिर्फ ख्याला दी तबदीली नाली बन सकी दे, एक महातमा ते मूरख आदमी वेचे सिर्फ ख्याला दाई फरकुंदे, गुर्बानी दी समझ वास्ते सबर ते कोशिश बहुत जरूरी ने, खोजी नों, सिख नों, जिते गुर्बानी दी समझ ना आवे, ओथे कबरा के खोज नहीं छड़ देनी चाहिए, बढ़के निर्मान होके, समझ वास्ते प्रार्थ ना करनी चाहिए, सबरते संतोख दा जिन्ना मुल आत्मिक खोज विच मिल दे, दुनिया दि सबर एक ताकत है, हड़ दा वेग है, जिसनों कोई आवकड रोक नहीं सक दी, सबर संतोख ना लुड़ी कियां, ते खोज दी तोन कायम रख देयां, गुरू रूप गुर्बानी विचों हर सच्चे शंके दी नुविर्थी हो जां दिए, गुर्बानी सब इच्छा मां प द्यादा सागर, ग्यानियानू ग्यान दा पंडार, पगतनू पगती दा खजाना, दुनिया दे दिवाने नू शांती दा चश्मा जाप दी है, त्यागी सन्यासी महात्मा जंगलां विच राजे माराजे तखतां थे, दुनियादार दुनियावी, खेडां खेड दे, हर कि दे लोग बढ़के चोर यार डाकू ठग सब गुर्बाणियों के सिर्च चुका हुँदे ने ते अपनी हालत मुताबक इस तो लाब उठाँ दे विखे जांदे ने गुर्बाणी दी मैमा इसलिए अपरम पार है क्योंके इस दी उत्पती दा सुमा अपरम पार है इस सच तो निकली है सच दा रूपे ते आपनी छो नाल इन्साननों सच वाला प्रेर दी है ते सच दा रूप बढ़े गुर्बाणी दे दन्यावी ते आतमिक लाब गुर्बाणी आरजी तरते विखे पके तरते विखे बड़ी श्छांती दे दी है इन्सान नो दुनिया दारी दिया रोजाना अवकणा साफ करने मेंच मदद दिये होसला वदाओं दिये पेठ ठोक दिये ते नालो नाल दुनिया दे चूटे ते ममूली सुखा वलो उपराम करके उस दे समने आत्मे के ख़जाने खोड़ दिये पात्षाहां दे पात्षाह अकाल पुरुखनाल जान पजान कराऊं दिये ते आत्मे क मंदला में चरैन दे योग बनाऊं दिये ना पढ़न नालो गुर्बानी बगैर समझे पढ़न वेचवी आत्मे के लाब है पर जो फालते फायदा गुर्बाणी नू समझ के पड़न ते उस उते विचार करन तो निकल देना उस दी उपमा कथन तो बाहर है। गुर्बाणी पड़न दा अस मतलब ही ए है। गुर्बाणी पड़न वेले मन दी हालते। गुर्बाणी पड़न वेले मन बच्चे वांग निर्चल, साफ, सिदकी ते प्यार परया होना चाहिए। शिरी गुरु ग्रंद साहिव जीनु पितास मान समझ के उस तो कोई उपदेश हासल करन दी इच्छा नाल उस दी शर्ण विच ओना चाहिए। अदब नाल बैना प्रेम नाल पाठ करना चाहिए। चेते रखना इस तरह करना बोत प्रस्ती नहीं। जदों तक मान लगे पाठ करना चाहिए। पामे एकपन पामे बाउता। पाठ करन वेले आपने आपनों किसे पूरन पुर्ख दी हजूरी विच बैठया मैसूस करना चाहिए। इस तरह सिरी गरूगरंत जीदी ताव्या बैठें। मैंनू अतमुशकल दे समय वी सरी गरूगरंत साहिब जीदी थाूरी साखियात गरूर्जुन देव बैठे मैसूस हूँस ओँदे। पामे एक वस्तह मेरी बेबलता दा। ज़ा मेरे विश्वास दाई नितीजा क्यों ना हुए, फिर भी हिंदे विच मैनू बड़ा स्वादाऊ दासी। इस तरह माने होए आनांद दी चलक सुफने विच पोगे राज दी तरहां रह रह के मैनू यादाऊ दी। प्यासे हिरननू दूर तों चमक दी रेत, पानी दी चील ठाठा मार दी दिस दी। उस दा मन खिड़दा ते विच सदे। पामे ओ द्रिश उस दा पुलेखा जा मन दा संकड़पी क्यों ना हुए, उस दी उस वेले खुशी दी कोई हाद नहीं रह दी। उस दे चाड़ा मारन, उस दे दाड़ के पानी वल चुकनतों उस दे मन दी खुशी परपूर हालत जाहर हुंदी। इस वेच कोई शक नहीं। अब यासी दा अधर्श हमेशा उच्चा हुंदा चला जांदे। पर मनजल अग्गे तों अग्गे लम्मी उन्दी जांदी। पर रस्ते वेच थकान ते भेबलता दे समय किते ठंडियां च्छामा मिच बैके कीता अराम वी पुलदा नहीं। मन ते गुर्बानी दा असर। आपने मननू गुर्बानी दे मगर चलाणा चा एँद है। मन विच्दियां सब ख्यालां, विचारा रामानू कड के मन शुद्ध साफ करके कुर्बानी दे ख्याल मन मनू ते असर करन देने चाहिद है। इस तरह दिल ते दिमाग साफ करके पाठ कीते हैं, गुर्मत दी रंगण मनों ते छेती चड़ जाँदी, आतमेक त्रक्की दी रफ्तार तेज रहें दी, गुर्बाणी दा नुकता निगा छेती समझ विचाओंदे, इस तरह गुर्बाणी पढ़न वाला गुर्बाणी दी अखां विच्छों संसार दी खेड वेखन लग पैंदे हार चीज उसनु आपनी असल हालते विच दिसन लग पैंदी गुर्बानी दी जारा जहूर कड़ा उपर लिखे त्रीक्या नाल पाठ कीतियां स्री गुरू ग्रंद साहब जी दी इस मटीरियलिस्टिक दुनिया दे विच वी जारा जहूर कड़ा विखी जा सकती है। नविर्ती गुर्बानी विच वंदी रेंदी। गुर्बानी दा निश्य नाल पल्ला फड़यां सिख आत्मिक मार्ग वेच दिन दूनी ते रात चोगणी त्रकी करदा होया अपनी यात्रा सफल कर लेंदे। सत्गुरु जी ने आख्या सत्गुर्बचन बचन है सत्गुर्बचन है सत्गुर्बचन पद्धर मुकत जनावैगो।